शिल्पी अरोड़ा जी हमारे साथ हैं, इनसे ज़्यादा ज़्यादा बात करेंगे हम लोग। शिल्पी जी, ये बताइए, आप पंजाबी महासभा के प्रदेश अध्यक्ष हैं या किसानों का आंदोलन है, यहाँ पर आप किस लिए आए और कैसे आप समर्थन कर रहे हैं किसानों को?
देखिए किसान, मैं खुद किसान परिवार से हूँ, मैं कोऑपरेटिव चलाती हूँ जो किसानों से संबंधित है। हम लोग वेरियस कोऑपरेटिव में किसानों के साथ काम करते हैं। मैं लगातार यहाँ आ रही हूँ और सिंगी, सिंघू बॉर्डर भी गई हूँ, क्योंकि ये मसला खाली किसानों का नहीं है, ये मसला देश के हर नागरिक का है। जो चाहे आप पत्रकार भी हों, जब आपको दो सौ रुपये किलो गेहूं खरीदना पड़ेगा तब आपको पता चलेगा कि किसान आंदोलन जो है खाली किसानों का मुद्दा नहीं है, देश की हर औरत, हर आदमी, हर युवा का मुद्दा है।
सरकार ने प्रस्ताव दिए, उसमें संशोधन की बात कही है दोबारा से कानूनों में, उनमें क्या समस्या आ रही है?
इस संशोधन क्या होता है, वापस लीजिए ना। एक एक लाइन
इससे पहले इससे मतलब आप कह रही हैं वापस लीजिए, इससे पहले जो कानून थे वो बेहतर थे।
देखिए, आप कानूनों में ये पूरे के पूरे जो इंस्टीट्यूशनल के कॉरपोरेट फ्रेंडली हैं, इसके करंट में किसानों को नुकसान है। कभी कोई दूरगामी जो छः साल बाद के किसी फायदे की बात करें जो बिल्कुल झूठी है, किसी भी तरीके से ये कानून लोगों के हित में नहीं है। आप एक लाइन जोड़ दीजिए कि एमएसपी पे, एमएसपी पे जो है आप खरीद लीजिए फसल, उससे नीचे खरीदना will be a crime. ये जोड़ दीजिए।
बता रही है सरकार, कह रही है कि एमएसपी पर ही खरीदी जाएंगी।
कहने से क्या होता है, आप कानून पास करिए ना। कल को हम किस थाने में कहाँ जाकर रिपोर्ट करेंगे कि एमएसपी पे नहीं खरीद रहे, मोदी जी ने कहा था।
ठीक है, कानून
मोदी जी परमानेंट प्राइम मिनिस्टर नहीं है, कल को कोई और प्रधानमंत्री हो सकता है।
ठीक है, देखिए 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 ऐसा है, देखिए मैं मैं ठीक है, देखिए ऐसा है, एमएसपी पर अभी कानून ही नहीं है और सरकार जो है बाध्य भी नहीं है एमएसपी पर अपना देने के लिए। ठीक है, एमएसपी देने के लिए सरकार बाध्य नहीं होती है। अगर कानून बना देती है, इसके बाद एमएसपी पर उसको खरीदना पड़ेगा सरकार को। लेकिन अगर इकोनॉमिक एंगल से देखते हैं हम, अगर आर्थिक स्थिति देखते हैं, तो इतना पैसा आएगा कहाँ से किसानों को देने के लिए?
आप कर दीजिए कि इंस्टीट्यूशनल और कॉरपोरेट्स जो हैं वो भी एमएसपी पे खरीदेंगे, ये इसमें पैसे लाने वाली क्या बात है। जो किसान अपना खून पसीना बहाता है, बीज लगाता है, फर्टिलाइजर लगाता है, उसको लागत भी नहीं मिल पाती है। आप कानून बता दीजिए, एक लाइन की बात है, सब लोग उठ जाएंगे यहाँ से, बात ही खत्म है।
देखिए ऐसा है, तेईस फसलों पर अभी एमएसपी दिया जाता है। इससे क्या है कि इम्बैलेंस पैदा हो गया है कि जो चावल और गेहूं की जो फसल है वो ज़्यादा पैदा होने लगी है इन, और इंस्टेड ऑफ पल्सेस, पल्सेस कम हो गया है, या फिर सरसों का तेल जैसी बात करें इनका भी वो कम हो गया है, तो इससे इम्बैलेंस क्रिएट हो रहा है एमएसपी के चलते। इस पर आप क्या समझती हैं?
नहीं, इम्बैलेंस की बात नहीं है। एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो होता है, चाहे आप फाइव परसेंट लें, एक एक क्राइटेरिया होता है। किसान भी बाजार में जाता है, वो कहते हैं जी अठारह सौ नब्बे रुपये एमएसपी है, भाई बारह सौ तो दे दो, पंद्रह सौ तो दे दो। जब वो क्राइटेरिया ही खत्म हो गया तो क्या मुकाबला करेंगे?
इससे पहले देश भर के किसानों की अगर बात करें तो केवल पंजाब और हरियाणा के पचानवे परसेंट किसान जो थे एमएसपी का लाभ ले पा रहे थे। तो जब दो ही राज्य के किसान ले पा रहे तो बाकी राज्यों के किसानों के साथ एक ही स्थिति बनी हुई थी कि वो जब जाते थे तो बिचौलिए उनका या तो पैसा खा जाते थे, या फिर मंडी में जाते थे तो वहाँ पर जो बीच में दलाल लोग होते थे वो उनका पैसा खा जाते थे। स्थिति तो वही है और सरकार कह रही है कि उन्होंने वो चीज़ खत्म की है, वो समस्या का जड़ से निदान किया है।
बिल्कुल झूठ है, कभी कोई बिचौलिए या नहीं होते हैं।
मंडी में जो कमीशन देता है, ढलाई उतराई देता है, ये जो आ, क्या कहते हैं फाइव स्टार होटल में बैठ के किसानों की बात कर रहे हैं, मैं फील्ड में काम करती हूँ, हम लोग एमएसपी पे खरीदते हैं। कोई किसान मंडी में ना ढलाई देता है, ना उतराई देता है, ना कोई कमीशन देता है, व्यापारी कमीशन देता है और वो कमीशन जो है आगे भी लागू रहेगी। कोई कॉर्पोरेट आकर फील्ड में खुद नहीं खरीदने। आप सोच रहे हैं ये लोग ईमेल से शिकायत करेंगे, वहाँ तो फोन आएगा, अदानी अंबानी से झगड़ा करेंगे, हमें पैसा नहीं मिला है, क्या करेंगे, कैसे
अडा, अडानी अडानी अंबानी का नाम कहाँ से आ जाता है? उनकी तरफ से ना कुछ बयान दिया गया, ना उनकी तरफ से कोई बात हुई, ना अभी तक कोई ऐसा कोई मतलब कॉन्ट्रैक्ट भी साइन नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं है।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल साजिश है।
अडानी अंबानी कहाँ से आ जाते हैं इस पूरे प्रकरण में?
आप खुद देख लीजिए वीडियोस में, सौ एकड़ का पंजाब में इतना बड़ा वेयर हाउस बन रहा है, रेलवे उन्होंने ऑलरेडी खरीद लिया।
कहाँ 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 से आपने देखा ये वेयर हाउस, आपने कहाँ देखा?
आपको भेज देंगे वीडियो, सारे वीडियोस हैं अदानी में, एफसीआई के गोडाउन्स के बाहर अदानी के लग रहे हैं। ये कंप्लीटली इन्होंने 20 कंपनियों की लिस्ट है जो अदानी ने और 50 कंपनियां जो हैं इन दूसरे कॉरपोरेट घरानों ने रजिस्टर्ड कराई हैं फूड और ग्रेन्स के। देखिए पूरा देश एमएसपी में खत, इसमें जीएसटी के टाइम में, नोटबंदी के टाइम में देश पूरा खत्म हो गया। लॉकडाउन में गरीब आदमी सड़कों पर मरता रहा, सूटकेस के ऊपर के विजुअल्स देखे परिवार को ले जाते हुए। एक किसान बचा था जिन्होंने देश को बचाया है लॉकडाउन के टाइम में। अर्थव्यवस्था इतनी स्ट्रांग थी, हमें पता था चार साल भी भूखमरी नहीं होगी। अब इन कॉरपोरेट घरानों की नज़र गरीब किसानों पे पड़ गई है, उनकी ज़मीनों पर पड़ गई है, उनके थ्रू वो पैसा कमाना चाहते हैं।
आपकी बातों से ऐसा जाहिर हो रहा है कि जो किसानों की समस्या है वो कहीं ना कहीं सरकार से समस्या आप जोड़ रही हैं इसको। इससे पहले जो कानून थे वो बेहतर थे किसानों के लिए।
देखिए जैसे भी थे, कम से कम उनका उनको सपोर्ट थी। आप सबसे बड़ा जो नहीं किसान आज नहीं, ये चालीस किसान यहाँ धरने पे मर गए, इनकी चिंता नहीं है यहाँ पर, ठंड से मर रहे हैं, क्यों नहीं आके बात करते वहाँ पर?
आत्महत्या करते थे मैम किसान, आत्महत्या की खबरें आती थी।
वहाँ बैठ के फर्जी किसानों को, डमी किसानों को वहाँ बिठाकर बात कर रहे हैं, असली किसान यहाँ बैठे हुए हैं। क्या क्या ये सुरक्षित नहीं है? मोदी जी यहाँ क्यों नहीं आ सकते? गृह मंत्री यहाँ क्यों नहीं आ सकते हैं? डर लग रहा है उनको अपने देश में आने के लिए। आए बात करें, अपना परिवार का सदस्य है, पूरे देश ने बहुमत से उनको जिताया है। किस इसलिए जिताया है कि आप उन्हीं के खिलाफ काम करें। आपको मालूम है इस कानून में यह भी है कि कोर्ट में भी नहीं जा सकता। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग क्या होती है? पंजाब में हो चुका है, जब आलू का पाँच रुपए में कॉन्ट्रैक्ट किया, सात का हुआ तो ले लिया, जब तीन का हुआ तो उन लोगों ने हाथ खड़े कर दिए कि ये रिजेक्ट है, हम मान लिया रिजेक्ट करें।
कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के लिए एसडीएम के पास जा सकते हैं। फिलहाल ये बताइए मैम, आपने भी कहा कि डमी किसानों के साथ बैठ के बात करते हैं, वो किसान नेता हैं, बड़े किसान नेता हैं जिनको आप डमी किसान बता रही हैं। यहाँ पर किससे बात की जाए? कोई तो जनप्रतिनिधि होगा ना मैम, उसी से बात की जा सकती है, मासेस से बात नहीं की जा सकती, जनप्रतिनिधि से बात।
नहीं, क्यों नहीं है? बिल्कुल बिल्कुल। आप जिन किसानों की बात कर रहे हैं जो पीएम में बैठे हैं, उत्तराखंड से गए हैं, वो सारा का सारा खनन माफिया है। वहाँ के शिक्षा मंत्री खुद उनको गाड़ी में भर के लाए हैं और उन लोगों ने वहाँ माफ़ी मांगी है। हम किसान भाइयों से माफ़ी मांगते हैं, हमें क्यों समझा रहे हैं? इनके अकाली दल जो इनके साथ वाले हैं वो अलग हो रहे हैं, उनके नेता चौधरी बीरेंद्र सिंह जो हैं वो बात कर रहे हैं। अपने घटक दलों को आप समझा नहीं पा रहे हैं तो हमें क्या समझे?
अकाली दल अकाली दल अलग हो रहे हैं इससे, मिनिस्टर ने जो इस्तीफा दिया उनको, तो जब ऑर्डिनेंस पास हुआ था तब तो मिनिस्टर ने इस्तीफा दिया नहीं, लेकिन उसके बाद जब बहुत लंबा समय बीत गया, जब किसानों ने अपनी रुख अख्तियार रुख अख्तियार किया, उसके बाद इस्तीफा दिया गया, ऑर्डिनेंस के समय पर इस्तीफा नहीं दिया गया था।
जी बिल्कुल। बिल्कुल इस्तीफा तो दिया ना उन्होंने, चाहे देर आए दुरुस्त आए, उनको समझ तो आया कि हमने कितनी बड़ी गलती करी है इस सरकार के इन बिल को समर्थन देते हुए।
मैम देखिए देखिए मैम देखिए मैम, समस्या यहीं पैदा होती है। आप कह रही हैं इस्तीफा दिया, उन्होंने मंत्री पद से इस्तीफा दिया, पार्टी से इस्तीफा नहीं दिया आपको।
अब ये उनकी सोच है और उनका जो भी लालच है, सत्ता में रहने का जो भी लालच है, लेकिन किसानों के पक्ष में उन्होंने इस्तीफा दिया, इसका सबको क्लियरली पता है। चौधरी बीरेंद्र सिंह जो इनके यहाँ स्टील मंत्री रहे हैं, उन्होंने धरने में जाके समर्थन दिया है, क्योंकि कहीं ना कहीं सबको समझ में आ रहा है कि सरकार गलत कर रही है, जो वहाँ बातचीत कर रही है वहाँ नहीं होगा। आए बातचीत करें, सिंपल एक एक लाइन जोड़ देना कि एमएसपी को हम कानून बनाते हैं, इससे कम खरीदने वाला या बेचने वाला जो है उसके ऊपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग होगी, बात खत्म हो जाती है।
एमएसपी पर कानून बनाते हैं, अभी तेईस फसलों पर एमएसपी की बात कही जाती है, किन किन फसलों की आप बात करेंगी फिर?
इन्हीं तेईस पे कर लें जो चल रही हैं, और बढ़ा सकते हैं तो बढ़ाएं, बहुत अच्छी बात है, किसान धन्यवाद करेंगे। इससे हजार गुना बड़ी रैली जो है धन्यवाद रैली करेंगे। आप उसमें तेईस हैं, तेईस और जोड़ दीजिए।
अच्छा देखिए मैम, ऐसा है कि मैं गेहूं और चावल उगाता हूँ, ठीक है, इसी पर मुझको एमएसपी मिल जाती है, मैं क्यों सरसों का तेल उगाऊंगा या क्यों दाल उगाऊंगा अगर एमएसपी उस पर मिलती ही नहीं है तो? तो इससे आपको लगता नहीं है?
नहीं देखिए, हमेशा एमएसपी के बारे में लोगों को क्लैरिटी नहीं है। कई बारी एमएसपी से भी ज़्यादा मार्केट भाव होता है तो किसान नहीं बेचता है। पिछली बार लॉकडाउन के टाइम में गेहूं मार्केट में महंगी थी, कोई आ ही नहीं रहा था, सेंटर बंद पड़े थे, मैंने सेंटर चलाया है एमएसपी का, कोई गेहूं वाला बेचने ही नहीं आ रहा था। तो कोई ज़बरदस्ती थोड़ा ना एमएसपी पे, अगर मार्केट में अच्छा भाव मिलेगा तो बेचेंगे। आप कह रहे हैं किसान का बाजार खुल गया है, कहीं भी बेच सकता है, मैं पूछ रही हूँ बंद कब था? हमने दिल्ली में नागपुर के संतरे नहीं खाए क्या? हमने कश्मीर कश्मीर के सेब यहाँ नहीं खाए? बंद ही नहीं था। वो तो व्यापारी एक दूसरी जगह भेजते हैं, अपना गुणा भाग करते हैं। किसान बेचारा तो आधा किलोमीटर पे कहता है भाई मैं ये ट्रॉली उतार रहा हूँ, जो पैसे देने हैं दे दो मुझे, आप कहो दो किलोमीटर दूर चले जाओ दस रुपये मिलेंगे, वो कहे भैया माफ़ करो, मुझे तो दिवाली मनानी है, बच्ची की शादी करनी है, वो वो करता है उस वाले में।
नहीं, वो सरकार कह रही है दूसरे राज्यों में भी बेच सकते हैं। हाँ, एक चीज़ और, एक चीज़, एक, एक चीज़ और
कब कब रोकती? आज़ादपुर मंडी में कहाँ कौन से यहाँ कौन सी स्टेट की सब्जी फल अनाज नहीं आते आज़ादपुर मंडी?
मैम, अगर मैं गाजीपुर में रह रहा हूँ, गाजीपुर मंडी यहाँ पर है, तो मैं पहले वहाँ बेच सकता था। अब ये बताइए मैम, इसमें विपक्ष की क्या भूमिका समझती हैं आप? बहुजन समाज पार्टी हुआ या समाजवादी पार्टी हुई, प्रदेश स्तर पर जहाँ पर हम खड़े हैं इस समय उत्तर प्रदेश में, दिल्ली पीछे है, ये बताइए कांग्रेस हुई, केंद्र में आ जाते हैं तो कांग्रेस, इन विपक्षी पार्टियों की आप क्या भूमिका समझती हैं इस पूरे मामले को?
सुनाई कहाँ जा रहा है? आप देखिए पास कैसे हुआ था, पास माइक बंद कर दिए गए थे, कई एमपीज जो हैं टेबल पे चढ़ गए थे जबरदस्ती कोविड के टाइम में।